Hello and welcome you all. इस video mein ham log janenge ki phonepe ya kisi bhi upi se आप अपने bank account को कैसे Unlink करेंगे यानी हटाएंगे। बहुत से लोग हैं जो सीधे ही किसी भी upi app को uninstall कर देते हैं और वो सोचते हैं कि जो उनका bank account है वो UN link हो गया या हट गया। तो दोस्तों ऐसा नहीं है, आपको UN link करना पड़ेगा। कैसे करेंगे अभी इस video mein ham log जानेंगे। आप जिस upi से अपना bank account Unlink करना चाहते हैं आपको उसे ओपन कर लेना है। जैसे मैं यहाँ phonepe से Unlink करना चाहता हूँ तो मैं यहाँ phonepe open कर ले रहा हूँ। ओपन करने के बाद से आपको इसमें लॉगिन हो जाना है। लॉगिन होने के बाद से बाईं तरफ ऊपर कोने में यहाँ देख सकते हैं प्रोफाइल का ऑप्शन है। ये सभी upi apps में है ऐसा। तो आपको यहाँ बाईं तरफ ऊपर कोने में क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद से आप सबसे पहले यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपने जिस बैंक से आपने upi बनाया हुआ है यानी लिंक कराया हुआ है उस बैंक का नाम और अकाउंट नंबर यहाँ पे दिख जाएगा। उसके बाद से आपको यहीं पे क्लिक कर देना है और क्लिक करने के बाद से आप स्क्रॉल करके नीचे आएंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि UN link bank account का ऑप्शन है, तो आपको यहाँ UN link bank account पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर आपको एक मैसेज दिखेगा कि अगर आप अपना bank account Unlink कर देंगे तो आप पेमेंट नहीं कर पाएंगे। अगर आप वास्तव में Unlink करना चाहते हैं तो आप यहाँ Unlink पे क्लिक कर देंगे और क्लिक करने के बाद से आपका जो bank account है वो सक्सेसफुली Unlink हो जाएगा। अब आप यहाँ से बैक आते हैं और उसके बाद से यहाँ प्रोफाइल पे क्लिक करते हैं तो आप देख सकते हैं कि आपका जो अकाउंट है यहाँ पे दिखाई नहीं देगा। तो दोस्तों जानकारी कैसी लगी आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। Thank you for watching.